नमस्कार, मैं हूँ राजेंद्र देव। आज से ठीक तीन साल पहले उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ सरकार ने शपथ ली थी और यूपी में बीजेपी के 14 सालों के वनवास को खत्म कर दिया था। बीजेपी को ऐतिहासिक बहुमत प्राप्त हुआ था, इतना प्रचंड, इतना जबरदस्त कि विपक्ष विधानसभा में लगभग खत्म सा हो गया। योगी आदित्यनाथ ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। एक के बाद एक फैसले लिए गए। किसानों का एक लाख तक का ऋण माफ किया गया। गड्ढा युक्त सड़कों को गड्ढा मुक्त करने का काम शुरू हुआ। एंटी रोमियो स्क्वाड बना। पुलिस ने वांटेड अपराधियों के दनादन एनकाउंटर किए। पहली बार प्रधानमंत्री की मौजूदगी में इन्वेस्टर समिट हुई। प्रदेश में निवेश की रूपरेखा तय हुई। और इस बीच में पिछले साल लोकसभा के चुनाव में बीजेपी ने सपा बसपा गठबंधन को जबरदस्त पटकनी भी दी। मुख्यमंत्री योगी लगातार सक्रिय दिखाई दिए। इस बीच वो बीजेपी के सबसे लंबे समय तक रहने वाले मुख्यमंत्री भी हो गए।
पार्टी नेतृत्व की हमारी सरकार विकास, विश्वास और सुशासन के अपने तीन वर्ष के कार्यकाल को पूरा करने जा रही है। उत्तर प्रदेश के परसेप्शन को बदलने, उसे विकास, विश्वास और सुशासन में बदलने में हमें सफलता प्राप्त हो पाई, क्योंकि हम सबके पास लोकतांत्रिक मूल्यों और आदर्शों पर आम जन का जो विश्वास पूरी तरह समाप्त हो रहा था, उसे बहाल करते हुए इसे सुशासन के घोषित लक्ष्यों की ओर अग्रसर करने में सफलता प्राप्त की है।
मुख्यमंत्री ने लगभग एक घंटे तक मीडिया को बताया अपनी सरकार के तीन वर्षों की उपलब्धियाँ। लेकिन यूपी में सबसे बड़ा विपक्ष है समाजवादी पार्टी और उसके मुरादाबाद के सांसद हैं एस टी हसन। हमने योगी सरकार के दावों पर उनकी राय भी जानी।
कौन सा क्षेत्र है जिसमें काम हुआ है? एक काम बता दीजिए मुझे कि विकास का ये काम हुआ है। रूटीन काम तो हुआ ही करते हैं, यहाँ रूटीन काम भी नहीं हो रहे कि हमने विकास कर दिया या हमने कानून व्यवस्था अच्छी कर दी। कानून व्यवस्था के बारे में आपसे ज़्यादा कौन जानता है? मुझे कानून व्यवस्था में आपसे कुछ कहना नहीं है, लेकिन आपके पास तो आंकड़े होंगे, कितने रेप हो रहे हैं, कितनी डकैतियाँ हो रही हैं और किसको इंसाफ मिल रहा है। तो सिर्फ एक कहना चाहिए एक इन्होंने हाइव बना रखा है, लोगों को ये बेवकूफ़ बनाते हैं रिलीजियस भावनाओं को भड़काकर।
कानून व्यवस्था पर अटैक एसटीएसएन ने भी किया, समाजवादी पार्टी ने भी किया और महिलाओं की सुरक्षा का मुद्दा उठाकर सरकार पर हमला बोला प्रियंका गांधी वाड्रा ने अपने इस ट्वीट के जरिए। देखिए आप क्या कह रही हैं वो। ये रहा उनका ट्वीट का कंटेंट। यूपी की भाजपा सरकार अपना रिपोर्ट कार्ड जारी कर रही है। छूट से भरे इस रिपोर्ट कार्ड में महिला सुरक्षा को लेकर बड़े बड़े दावे किए गए हैं, लेकिन उन्नाव की भयावह घटना के बाद आज लखीमपुर की घटना ने महिला सुरक्षा के दावे की पोल खोल दी है। आखिर सरकार कब जागेगी, ये सवाल भी पूछा है प्रियंका गांधी वाड्रा ने। इस मौके पर हम आपको यह भी बताएं कि अपने इस कार्यक्रम के दौरान हमने जो जनता के बीच में 11 से 17 मार्च तक का सर्वे किया है इस सरकार के कामकाज पर, वो भी दिखाएंगे। लगातार वो आंकड़े भी आपकी स्क्रीन पर होंगे और हम बातचीत करेंगे पक्ष से भी, विपक्ष से भी, न्यूट्रल व्यू भी लेंगे। और इसके लिए हमारे साथ शामिल हो रहे हैं भाजपा के प्रवक्ता हीरो वाजपेयी, समाजवादी पार्टी के नेता अमन यादव, कांग्रेस नेता विनोद बंसल, बीएसपी के समर्थक राकेश गौतम और वरिष्ठ पत्रकार नवल कांत सिन्हा। आप सभी का बहुत स्वागत आज की इस चर्चा में, आज की इस बहुत महत्वपूर्ण चर्चा में, क्योंकि योगी शासन ने, योगी राज ने आज तीन वर्ष पूरे कर लिए हैं। आप देखिए, बहुत सारी उपलब्धियां मुख्यमंत्री ने गिनाई हैं। एक घंटे तक जैसा कि मैंने आपको बताया, उन्होंने अपनी बात रखी आज मीडिया के सामने और कहा है कि सुशासन, विकास और विश्वास, ये सब उन्होंने हासिल किया है। बीजेपी के प्रवक्ता हीरो वाजपेयी साहब हमारे साथ हैं। आ, हीरो वाजपेयी, इसी बीच में आपने विपक्ष के हमले देख लिए। सबसे ज्यादा हमलावर एसटीएसएन कानून व्यवस्था के मामले पर थे। महिला सुरक्षा को लेकर प्रियंका गांधी वाड्रा ने ट्वीट किया और वो आंकड़ों की बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि डकैतियां हुई हैं यहां पर, वो कह रहे हैं कि आ, महिलाओं के साथ दुष्कर्म की घटनाएं सामने आई हैं और इसमें पूर्व जो बीजेपी से जुड़े लीडर्स रहे हैं उनके नाम भी शामिल रहे हैं। ये बात, आ, ये ही पॉइंट था हमले का। हीरो वाजपेयी साहब, क्या कहना है आपको? सबसे पहले आपका टेक, उसके बाद मैं विपक्ष के नेताओं के पास जाता हूं।
देखिए राजेंद्र जी, विपक्ष केवल Twitter से कोई एक आधी बात उठाकर जनता के बीच में जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन आप लगातार देखेंगे 14, 17 और 19 तीन बार योगी आदित्यनाथ जी के सत्ता में आने के बाद, 17 के बाद फिर से लिटमस टेस्ट जनता के सामने ही होता है और उसमें सब विपक्षी पार्टियां मुंह की खाई हैं।
हम्म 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 हम्म
हमने काम किया जनता के बीच में, हम जनता के बीच में गए और 2019 को जो हमने प्रचंड बहुमत फिर उत्तर प्रदेश में मिला, उसके ही अनुसार प्रदेश केंद्र में श्रीमान आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार है।
हम्म हम्म
तो अगर ये कहना विपक्ष का कि हमने कार्य नहीं किया, कार्य पे मोहर लगाने का काम जनता करती है और 2019 में जो प्रचंड मैंडेट मिला वो साबित हो चुका है। और जहां तक रही बात, ये लोग आरोप लगाने का काम करते हैं, विपक्ष है कुछ ना कुछ कहेंगे, लेकिन हम लगातार काम कर रहे हैं।
जी जी जी
और केवल ये कहना कि एक आधी घटना को उठाकर ट्वीट कर देना और इतनी समझ लेना, तीस साल से कांग्रेस जनता के बीच में नहीं है और समाजवादी पार्टी और बसपा और बैसाखी कांग्रेस की लेकर कई अनुभव प्रयोग कर चुकी है और लगातार फेल है।
हम्म ठीक है, वो बात सही है आपकी, लेकिन जनता की राय भी हमने ली है हीरो वाजपेयी साहब।
मैं विपक्ष की बात तो सुना ही रहा हूं, उनकी बात सुनेंगे भी, हो सकता है कि आप उसको खारिज कर दें, आपको अधिकार है आप उनकी बात खारिज कर दें, वैसे ही जैसे कि उनको अधिकार है कि वो अपनी बात रखें, तो उनके पहले अधिकार का इस्तेमाल होते हुए देख लेते हैं।
बिल्कुल
जनता से हमने जो बात की है,
नहीं राजन जी, जनता तो जनार्दन है।
बिल्कुल उससे जो हमने बात की है, एक सर्वे हुआ है ग्यारह से सत्रह मार्च तक के बीच में, वो भी हम आपको दिखाएंगे।
स्लिप बलात्कार की घटना है, जाति विशेष।
अमन यादव ठीक है जी, जी अमन यादव आप अपनी बात रख सकते हैं, इस बीच में आंकड़े भी हमारे सर्वे की स्क्रीन पर चलेंगे। अमन यादव समाजवादी पार्टी, बोलिए।
मैं कहना चाहता हूं, जो आपने कहा ये गड्ढा मुक्त सड़कें, ये सब कुछ नहीं, मैं बनारस की बात कर रहा हूं, मैं क्योटो की बात कर रहा हूं। मोदी जी के क्योटो में आज, आज का आज न्यूज़पेपर में छपा है कि दस दिन में बनी हुई सड़कें, दस दिन की बनी हुई सड़कें गिट्टियां छोड़ दी, उखड़ गई। इनके तीन साल में सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार बढ़ा हुआ है, सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार बढ़ा हुआ है, बलात्कार की घटनाएं बढ़ी हुई हैं, सिर्फ बलात्कार और हिंदू मुसलमान, यह तीन साल में सिर्फ और, और सिर्फ हिंदू मुसलमान करते हैं। और एक विशेष जाति को, एक विशेष जाति को इन लोगों ने टारगेट करके फर्जी इनकाउंटर का कार्य किया है। इन लोगों ने, इन लोगों ने सिर्फ फर्जी इनकाउंटर, सिर्फ सिर्फ जाति विशेष, सिर्फ हिंदू मुसलमान का कार्य किया है और इन लोगों ने कोई कार्य नहीं किया है।
अरे हम दंगाइयों का समर्थन तो नहीं करते।
योगी आदित्यनाथ ने कोई कार्य नहीं किया है, सिर्फ दंगा फसाद और
अच्छा ठीक ठीक ठीक
अरे बनारस की कुछ सड़कों को देखकर अपनी बात मत कहिए, पूरे उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ जानते हो तो बताइए।
सिर्फ यही सब कार्य किए हैं। आप कह रहे हैं गड्ढा मुक्त सड़कें, गड्ढा मुक्त सड़कें, आप बनारस की सड़कों पर आइए, आप बनारस की सड़कों पर आइए, बनारस की सड़कों पे कहीं गड्ढा मुक्त नहीं, बनारस की सड़कों पे सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार हुआ है, सिर्फ और सिर्फ भ्रष्टाचार हुआ है।
अरे आप उत्तर प्रदेश की बात कहने आए कि बनारस की जिस सड़क पे आप रहते हो उसकी बात करने आए?
दस दिन में बनी हुई सड़कें उखड़ जाती हैं, दस दिन में मोदी जी आते हैं, योगी जी रात में आते हैं ना, दस दिन में बनी हुई सड़कें उखड़ जाती हैं।
ठीक। अमन यादव, अमन यादव, अमन यादव, अमन यादव, मुझे लगता है आपने अपना चार्ज पूरा कर लिया। आप देखिए स्क्रीन पर ABP Ganga के कुछ आंकड़े चल रहे हैं।
जी जी,
देखिए यहां पर कानून व्यवस्था को लेकर पचहत्तर फीसदी लोग कह रहे हैं कि यहां बहुत बढ़िया है, दंगे से निपटने के तरीके पर भी लोगों ने मुहर लगा दी है और तीन साल में स्थितियां बेहतर हुई हैं। देखिए कानून व्यवस्था कैसी बेहतर, ना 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 ना, आप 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 देखिए,
को दंगे के दंगे से निपटने की तरीका इनका यही है, दंगे से निपटने की तरीका इनका यही है।
अरे भाई जनता ये कह रही है, मैं नहीं कह रहा हूं, मैं नहीं कह रहा हूं, अरे मैं नहीं कह रहा
जो जो युवा जो युवा गलत के खिलाफ इनकलाब जगा रहे हैं सड़कों पर, गलत के
अमन यादव,
नहीं,
खिलाफ विरोध कर रहे हैं,
मैं नहीं कह रहा हूं भाई,
दंगाइयों से कड़ाई से निपटा जाएगा अमन जी,
उन युवाओं का, उन युवाओं का इस सरकार
अरे अमन यादव
आप कितना भी उनके समर्थन में रहे,
ने होल्डिंग लगाने का
मैं नहीं कह रहा हूं
दंगाइयों से
कार्य किया है, उन
भाई,
पैसा वसूल किया जाएगा।
युवाओं का, उन क्रांतिकारियों का इस सरकार ने होल्डिंग लगाने का कार्य किया है।
अमन,
असल में, असल में होल्डिंग लगना चाहिए था, असल में होल्डिंग लगना चाहिए था।
अरे भाई मैं नहीं कह रहा हूं अमन यादव, आप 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 बहुत ज्यादा जोश में आ गए।
जो मुख्यमंत्री बैठे हैं उनका योगी
हमने कानून
अमन
आदित्यनाथ का
बना दिया है, ऐसे
अमन यादव
होल्डिंग लगना चाहिए था।
दंगाइयों से पैसा वसूल करेंगे और
बहुत
उप नहीं, मैं ज्यादा नहीं बोल रहा हूँ,
फोटो भी लगाएंगे।
आप अति उत्साह में आ गए।
उप मुख्यमंत्री केशव मौर्य जी का होर्डिंग लगना चाहिए था।
अमन यादव, अरे भाई सुन लीजिए, सुन लीजिए, अरे सुन लीजिए अमन यादव, चलिए ठीक है, आपका ऑडियो, आप, आप ऐसे, आप मेरी बात सुनिए, मैं नहीं कह रहा हूं ये बातें, हमने एक सर्वे किया है।
आप कहाँ से सुरक्षा की आंकड़ा है, कहाँ से कानून व्यवस्था देख रहे हैं आप? जी
यदि बनारस में आपको विकास नहीं दिखता
हीरो वाजपेयी,
जी,
तो फिर कहीं नहीं दिखेगा।
हीरो, हीरो वाजपेयी, हीरो वाजपेयी, एक सेकंड, मैं जरा इनको बता दूं कि बात है क्या। अमन यादव, ये आंकड़े मेरे नहीं हैं, ये आंकड़े हीरो वाजपेयी के नहीं है, भाजपा के नहीं है। हमने प्रदेश की जनता से जो ग्यारह से सत्रह मार्च तक बात की है, ये उनका रिस्पॉन्स हम आपको बता रहे हैं। कानून व्यवस्था पर जनता इनको टिक मार्क दे रही है, यस कह रही है, ये कह रही है कि इन्होंने कानून व्यवस्था पर काम किया है। हाँ ये बात सही है ना ना,
कानून व्यवस्था, ये भी तो आप आंकड़े देखिए, ये भी तो आप आंकड़े देखिए, जो जाति विशेष को टारगेट करके फर्जी इनकाउंटर का सिलसिला चढ़ा है प्रदेश में, ये भी तो आप आंकड़े देखिए।
अच्छा एक सुनिए सुनिए सुनिए, आप आप ठंडे दिमाग से, अमन यादव ठंडे दिमाग से वो आंकड़े मैं भी स्क्रीन पर रखने जा रहा हूं, आप पहले उसको पढ़ लीजिए, तब तक मैं आपके पास वापस आता हूं, ठीक है।
जी।
अब मैं जरा कांग्रेस के नेता से बात सुन लेता हूं, वो भी विपक्ष में है, वो भी विपक्ष में है, बंसल साहब उनकी बात भी सुन लेते हैं। आप बताइए सर कि ये सरकार कितना बढ़िया, वैसे आपके लीडर कह रही है कि महिला सुरक्षा के नाम पर इन्होंने कुछ नहीं किया है, लेकिन प्रदेश की जनता कह रही है कि बहुत सारे मामलों में इन्होंने किया है, कानून व्यवस्था पर उन्होंने ठीक काम किया है, दंगाइयों से निपटने के लिए उन्होंने ठीक काम किया है, ये प्रदेश की जनता की राय है। बंसल साहब
जी राजेंद्र जी, एक बात सुन लीजिए, ये बहुत अच्छी सरकार है और इसकी तो तारीफ करनी चाहिए।
जी।
पहले तो ये होता था कि कहते थे कि खोआ खा गए लोग, और इनके टाइम पे तो है वह भैंस समेत खोआ हो रहा है। और जो पंद्रह करोड़ रुपए का सड़क के लिए दिया था और उसमें डाबर डली ना कुछ डला और सब पूरा पैसा मिलके बांट के खा गए। अब मैं आपको आगरे की बात करता हूँ। आगरे में इनकी सरकार है, नगर निगम में है, विधायक सब इनके हैं, सांसद इनके हैं। और आगरे में जब ट्रंप साहब आए थे तो कुछ एक रोड को सही कर दिया, बाद बक्का का दूर हटके 200 मीटर दूर गड्ढे हैं उसको भी दूर नहीं किया। और तो और जितने भी बच्चे जो इधर उधर के बच्चे थे उनको इकट्ठे करके इतना झूठा शो करते हैं, ऐसा लगता है कि विदेशों में जाकर अपना फ़ायदा उठाना चाहते हैं। और मैं कहना चाहता हूं कि इस प्रकार की काम करने का तरीका ये ठीक नहीं है। अभी अभी यूपी सरकार ने एक, एक कोरोना के बारे में कहा है कि हम जो लेबर है उसके लिए काम करेंगे। अरे भाई कब करोगे?
हम्म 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 अच्छा,
पंद्रह बीस दिन से तो लोग मर गए, मर रहे हैं भूखे, और आप अभी तक ये नहीं किए कि कितने पैसे देंगे, कहाँ देंगे, ये क्या करेंगे, ये जब आदमी मर जाएगा, भूख आज लग रही है।
नहीं नहीं, इससे मैं बंसल साहब आप सब चीजों पर चार्ज करिए, लेकिन इससे मैं व्यक्तिगत रूप से सहमत नहीं हूं। देखिए, आप गड्ढा मुक्त सड़कों पर वार करिए, आप भ्रष्टाचार की बात करिए, लेकिन मजदूरों को एक एक सेकंड, एक सेकंड सर, मजदूरों को अगर पैसा ट्रांसफर करने की पहल की जा रही है तो इसका तो स्वागत करना चाहिए।
जी आप भली
अभी तो कल ही शासन ने निर्णय लिया है, आज ही पैसा थोड़ा ट्रांसफर हो जाएगा, थोड़ा तो वक्त लगेगा इसमें सर।
मैं सुनिए, आप सुन तो लीजिए, आप सुन तो सुन तो लीजिए, तो ये तो बताएंगे कि कितना पैसा देंगे उस गरीब को।
हम्म
वो दो पे दो वक्त की रोटी भी नहीं खा पाएगा तो फायदा क्या होगा उस से?
हाँ, ये बात ठीक है, ये ये इसका इसका उत्तर हीरो वाजपेयी से ले लेते हैं, इसका उत्तर हीरो वाजपेयी से ले, बिल्कुल ठीक बात, इसका उत्तर हीरो वाजपेयी से लेंगे।
नहीं तो फिर आप क्या करेंगे? और
राकेश गौतम की बात सुन लेते हैं, बसपा के समर्थक हैं। राकेश गौतम साहब, आप भी बड़े प्रमुख विपक्षी पार्टी हैं, लेकिन जब पिछली बार चुनाव हुआ था विधानसभा का तो बहुत निराशाजनक प्रदर्शन था आपका। आप मतलब आप, आप जिस पार्टी को समर्थन कर रहे हैं उस पार्टी का, बीएसपी का, अभी सरकार कह रही है कि उसने कमाल का काम कर दिया है। हमने जनता से बात भी कर ली है, वो आंकड़े भी आप देख रहे हैं।
देखिए
बताइए बताइए बताइए, बोलिए।
देखिए
हम्म
देखिए कानून व्यवस्था के मामले में बसपा का सरकार का कोई जो है जवाब नहीं है।
हम्म
बहुत अच्छा कानून व्यवस्था के मामले में बसपा सरकार सबसे अव्वल रही है।
अच्छा, हम्म हम्म
और ये जो योगी सरकार है, कानून व्यवस्था इनसे संभल नहीं रही है।
हम्म अच्छा,
इनकी उपलब्धि देखना चाहेंगे, क्या इनकी उपलब्धि है?
हम्म
कानून व्यवस्था इनसे संभलती नहीं है।
हम्म हम्म
सोनभद्र में दस आदिवासियों की हत्या हुई और लखनऊ में विवेक तिवारी की हत्या हुई, कमलेश तिवारी की हत्या हुई, रायबरेली में पांच ब्राह्मणों की हत्या हुई, रणजीत बच्चन की हत्या हुई।
हम्म जी, हम्म हम्म। अच्छा, ये पांच ब्राह्मणों की हत्या,
फर्रुखाबाद में अभी बीस बच्चे जो है बंधक बना लिए गए थे।
अच्छा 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 राकेश गौतम ये बताइए, ये हत्या हुई पांच लोगों, नहीं तो उसमें पांच ब्राह्मण क्यों जोड़ा आपने?
हाँ, रायबरेली में, रायबरेली में हुआ।
पांच ब्राह्मण, अरे मैं बोलने दे रहा हूं सर आपको।
अरे बोलने दीजिए, हर अच्छा ब्राह्मण रहेंगे तो ब्राह्मण ही कहा जाएगा
<laughs> मैं बोलने दे रहा हूं।
सौ के अधिक यादवों की
ना।
अच्छा ठीक ठीक
भी हत्या हुई है, ये भी जोड़ लीजिए आप।
ब्राह्मण ब्राह्मण की हत्या हो तो ब्राह्मण ही तो कहे जाएंगे और कुछ
ठीक ठीक ठीक, नहीं
यादवों की भी हत्या
कहे जाएंगे।
अरे आप आप
हुई है
आगे
जाति
120 के करीब,
सुनिए,
आप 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 जिस
ये भी आप जोड़ लीजिए।
फर्रुखाबाद में बीस बच्चों को बंधक बना लिया गया।
पार्टी का, इसलिए पूछा मैंने राकेश गौतम, मैंने इसलिए पूछा, मेरे मेरे, मेरे प्रश्न मेरे प्रश्न का स्पष्टीकरण सुन लीजिए, मेरे प्रश्न का स्पष्टीकरण सुन लीजिए।
यूपी बार यूपी बार काउंसिल अध्यक्ष, सुनिए हमारी बात।
मैंने सिर्फ इसलिए पूछा क्योंकि आपकी पार्टी जाति मूलक व्यवस्था का विरोध करती है।
हम्म,
देखिए, आप जाति का जब नाम लेते हैं तो स्वाभाविक प्रश्न आता है कि आप ब्राह्मण का नाम क्यों ले रहे हैं।
हाँ,
अब आप अपनी बात जारी रख सकते हैं राकेश गौतम जी।
अरे आप ही की टीवी चैनल ने दिखा रहा था, उसमें पांच ब्राह्मणों की हत्या की गई, वही उसी आधार पर मैं बता रहा हूं।
अब बेशक, अरे मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप गलत कह रहे हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप गलत कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं इसलिए जानना चाहता हूं।
आपका टीवी चैनल ने बताया था, आपके टीवी चैनल ने दिखाया था। तो जात देखिए, इस देश में इस देश में जात एक सच्चाई है ना। जात व्यवस्था खत्म है क्या? मैं कहता हूं जात व्यवस्था खत्म कर दिए, जात के जातियों का नाम लेना बंद हो जाएगा।
हम्म हम्म
आप जात व्यवस्था को बरकरार रखना चाहेंगे और जातियों का नाम भी नहीं ले, लेना चाहेंगे, ये कैसे हो सकता है?
यह तो सच्चाई है कि इस सरकार में एक जाति विशेष की हत्याएं हो रही है।
हम्म हम्म हम्म। चलिए राकेश गौतम जी, और क्या आरोप है आपके?
इस सरकार
तो क्या
और सुनिए,
में
गौतम जी आप क्या चाह रहे
यूपी बार
जाति देखकर हत्याएं
हैं? क्या
काउंसिल
और क्या आरोप है आपके?
आरक्षण
हो रही है।
अध्यक्ष दरवेश यादव, दरवेश यादव की हत्या हुई यूपी बार काउंसिल की।
व्यवस्था समाप्त हो जाए कमजोरों के लिए?
हम्म
उन उन्नाव रेप कांड आपने देखा, हत्या, लूट, डकैती, चोरी, बलात्कार का चरम सीमा देखिए।
हम्म
उन्नाव में रेप कांड, जिस लड़की के साथ रेप हुआ, कुलदीप सेंगर विधायक ने रेप किया, उसके बाप को मारा गया, उसकी जिंदगी तबाह कर दी गई, उसका परिवार तबाह कर दिया गया, और वो जो है अस्पताल में जो है कि एकदम उसकी हालत खराब है।
हम्म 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 अच्छा हम्म हम्म
और देखिए, चिन्मयानंद और साक्षी महाराज पर गंभीर आरोप लगे था, आपको ये भी पता होगा।
जी जी।
और सात सेकंड में लगभग दस बार जूता मारा था एक विधायक ने एक सांसद को, इसी भाजपा सरकार में, आपको ये भी याद होगा।
जी।
और ये कहते हैं हमारी कानून व्यवस्था बहुत अच्छी चल रही है।
हम्म
मैं कहना चाहता हूँ भैया, लूट, डकैती, चोरी, बलात्कार की चरम सीमा पर है और आज नौजवान सड़कों पर मारा
हम्म हम्म
कानून व्यवस्था डर का माहौल पैदा हो रहा है, डर का माहौल है।
मारा घूम रहा है रोजगार के लिए, महिलाएं आंदोलन के लिए बाध्य हैं, किसान
हम्म हम्म
निर्दोषों की हत्या हो रही है, निर्दोषों का एनकाउंटर किया जा रहा है, निर्दोषों का एनकाउंटर
किसान जो है आत्महत्या कर रहा है, किसान
अच्छा
किया जा रहा है।
भुखमरी और किसान भुखमरी के लिए आत्महत्या कर
हाँ ये बात सही है।
यह सरकार जाति विशेष है, यह सरकार जाति देख के मुआवजा भी देती है।
रहा है, नौजवान सड़कों पर घूम रहा है और महिलाएं महिलाओं की इज्जत आबरू
हम्म
यह सरकार जाति देखकर मुआवजा भी देती है।
सुरक्षित नहीं है। और ये कहते हैं कानून व्यवस्था बहुत अच्छी है, अपराध मुक्त प्रदेश है, ऐसा कहते हैं।
चलिए ठीक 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 ठीक, मुझे लगता है आप आप तीनों ही विपक्षी दलों को, ठीक, आप तीनों ही विपक्षी दलों को मैंने भरपूर समय दिया।
मैं कहना चाहता हूं नौजवान, किसान, महिलाएं, अधिवक्ता कोई भी सुरक्षित नहीं है इनके शासनकाल में, और कहते हैं बहुत अच्छा
आप तीनों ही विपक्षी दलों को समाजवादी पार्टी, बसपा,
ये
शासनकाल है।
कांग्रेस, सुनिए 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 सुनिए, आप तीनों ही विपक्षी दलों को पूरा समय दिया गया, पूरा समय दिया गया।
ये तीन साल तीन साल जो है कि उत्तर प्रदेश, जो उत्तर प्रदेश था उसको एकदम
बात और सुन लीजिए, एक राज, रा, राजेंद्र जी, ए, राजेंद्र जी राजेंद्र जी राजेंद्र जी राजेंद्र जी, एक बात और सुन लीजिए मेरी, मैं जल्दी से बताता हूँ आपको।
आइए अब एक, आइए एक वरिष्ठ पत्रकार महोदय बैठे हैं। जी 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 जल्दी से, जल्दी बंसल साहब। जी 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 जी, बोलिए बोलिए, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। हम्म
जो ट्रंप जब आगरा आग, ट्रंप आगरा आए थे तो उसके बाद उनको बहुत सजावट की थी और सजा जैसे ही ट्रंप पीछे से गए, ट्रैक्टर आए, गमले वगैरह सब उठ के चले गए।
हम्म हम्म हम्म
ऐसे ऐसा दिखावे से क्या फायदा है?
हम्म हम्म हम्म। अच्छा ठीक है, ये पॉइंट आपने पहले भी कहा था, रजिस्टर है सर,
और बराबर सब
वही हाल बनारस में
नोट किया गया है, नोट
देखते रहे और
होता है,
किया गया है।
उनके सामने सब चले गए और
वही हाल बनारस में होता है। मोदी जी आते हैं, लंका में
आप कह रहे हैं
बच्चे बच्चे बड़े बेहोश होकर गिर पड़े, उसको
पूरा गमला में फूल सज जाता है, उनके
ठीक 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 ठीक,
कोई देखने वाला नहीं।
जाते ही ट्रैक्टर पे सारा गमला फूल पौधा गायब हो जाता है।
नवलकांत सिन्हा, ठीक ठीक, तीनों ही।
मोदी जी बनारस में आते हैं, चाइना वाला लाइट का झालर लगता है, लाइट जलने, उनके जाते ही सब फ्यूज हो जाता है।
अरे भाई मैं समझ गया, पॉइंट आ गया। अमन यादव बंसल साहब, पॉइंट नोट, अरे पॉइंट नोट कर लिया।
यही हाल पूरे प्रदेश का है।
आप कह रहे हैं कॉस्मेटिक सर्जरी करते हैं, ये रोग का इलाज नहीं ढूंढते हैं। पूछूंगा मैं, ये हीरो वाजपेयी को इसका उत्तर देना पड़ेगा, लेकिन नवलकांत सिन्हा की तो बात सुन लें, वरिष्ठ पत्रकार हैं, न्यूट्रल व्यू रखेंगे इस चर्चा में अपना। नवलकांत जी देखिए, पक्ष विपक्ष इस बात को लेकर, पक्ष पक्ष विपक्ष इस इस पर तर्क को लेकर अब अब बीच में अब अब सुन लीजिए, अब उनको सुन लीजिए, नवलकांत भाई को सुन लीजिए।
उनसे उत्तर लीजिएगा कि जो मोदी जी क्योटो में आते हैं तो क्या करते हैं, गमला फमला कुल उठने लगता है।
नवलकांत जी देखिए, कुछ आंकड़े भी हैं, विपक्ष के आरोप भी हैं। कानून व्यवस्था के मुद्दे पर जो सर्वे हमने किया उसमें जनता इनको थम्स अप कह रही है। कानून व्यवस्था के मामले पर, दंगाइयों से निपटने के तरीके पर, बिजली आपूर्ति पर, इस पे जनता संतुष्ट दिखती है इस सर्वे में। लेकिन रोजगार के मामले पर, रोजगार के मामले पर, रोजगार के मामले पर और इसके अलावा इसके अलावा आवारा पशुओं के मामले पर जनता इस कार्यक्रम से संतुष्ट सरकार के नहीं दिखती है।
दंगाई दंगाई से बचने के तरीके ये जो बैठे हैं सरकार में वो तो खुद है सबसे बड़ा दंगाई बैठे हैं। जो युवा देश के क्रांति जगा रहे हैं, इनकलाब जगा रहे हैं, उनका आप पोस्टर बैनर लगा के दंगाई बताने का कार्य कर रहे हैं।
अमन यादव की आवाज, अमन यादव की ऑडियो डाउन किया जाए। नवलकांत जी की बात सुनेंगे हम लोग। नवलकांत सिन्हा
जी देखिए राजेश जी, आप आपने जो सर्वे कराया है, आप, आप काफ़ी संख्या में लोगों को शामिल किया है और अब मुझको लगता है कि जो मैं सोच के चल रहा था उसके काफ़ी हद तक करीब दिख रहा है सर्वे।
जी, हम्म
आपने सबसे पहले सवाल किया था कानून व्यवस्था को लेके, तो निश्चित रूप से जो कानून व्यवस्था है, जब योगी जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे तो एक स्वाभाविक सी चिंता लोगों के मन में ये रही होगी कि भले ही एक सांसद के रूप में उनके पास बहुत बड़ा अनुभव है, लेकिन प्रदेश को चलाने का, विभागों को चलाने का उस तरह अनुभव नहीं है उनको, लेकिन उन्होंने अपने कार्यकाल में अपने अपनी लीडरशिप के जरिए एक अच्छे ढंग से काम कराने का एक सबूत तो दिया है।
हम्म हम्म जी
और जो तमाम अधिकारियों को जो भ्रष्ट थे, कई अधिकारियों को सस्पेंड किया, कई को सेवानिवृत्त किया और कई लोग को बर्खास्त भी किया, तो जाहिर सी बात है एक मैसेज दिया कि भ्रष्टाचार के खिलाफ सरकार है। कानून व्यवस्था पर जिस तरह से एनकाउंटर हुए, निश्चित रूप से जनता को लगा कि उसका मनोबल बढ़ा।
हम्म
हाँ, लेकिन आज भी जो कानून व्यवस्था की स्थिति जनता के मन में है या हम लोग सोचते हैं वो कल्याण सिंह के ज़माने की जो कानून व्यवस्था थी तो उसमें अभी थोड़ा और काम करने की ज़रूरत है।
हम्म।
जो बिजली की व्यवस्था है काफ़ी सुधार हुआ है।
हम्म।
इसके अलावा अगर स्वास्थ्य की बात करें, जो मेडिकल कॉलेजेस हैं तो निश्चित रूप से पहले केवल बारह ही मेडिकल कॉलेज थे उत्तर प्रदेश में, उन उसके बाद सात और बन चुके हैं और उसके बाद अभी जो जितने कंप्लीट होंगे तो तेईस हो जाएंगे, तो उस लेवल पे काफ़ी काम हुआ है।
जी जी जी।
एयरपोर्ट के, के मामले में भी काफ़ी काम हुआ है और जो काम अखिलेश यादव एक्सप्रेसवे को बढ़ा के कर रहे थे वो काम भी आगे बढ़ता चला गया। बुंदेलखंड के भी एक्सप्रेसवे बन रहा है, तो जाहिर सी बात है तमाम काम हुए हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो उनकी जो दिल की बात है, जो गाय संरक्षण की बात है, गौ संरक्षण की बात है, उसमें ये तो हुआ कि जो स्लॉटर हाउस है वो कम हुए, लेकिन गाँव के सामने एक समस्या अब भी खड़ी हुई है कि वो जो आवारा पशु घूम रहे हैं उनको बहुत नुकसान होता है, तो किसानों के लेवल पे ये एक चिंता का विषय है।
ठीक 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 ठीक। नवलकांत जी, मुझे मुझे ब्रेक लेना होगा, मुझे ब्रेक लेना होगा नवलकांत भाई, मुझे ब्रेक लेना होगा, लेकिन आपने बहुत ही महत्वपूर्ण विषय छेड़ दिया है।
निश्चित रूप से रोजगार का संकट है, लेकिन रोजगार का संकट।
बहुत सारे सवाल आ गए हैं अब आप बीजेपी के प्रवक्ता के उत्तर देने के लिए। हीरो वाजपेयी साहब, चर्चा में फिर से स्वागत। देखिए समय बहुत कम है, जिन बिंदुओं पर आपको उत्तर देना है वो है रोजगार, जिन बिंदुओं पर आपको उत्तर देना है वो है वो है वो है आवारा पशुओं की समस्या।
राजेश जी रा, राजेंद्र जी एक बात में रा, राजेंद्र जी
बंसल साहब समय नहीं है, समय नहीं है बंसल साहब, अगर समय बचा तो मैं दोबारा आ जाऊंगा आपके पास।
राजेंद्र जी एक सवाल और सुन लीजिए मेरा।
पहले जो सवाल उठाए आपने, पहले जो सवाल उठाए आप,
ये एक एक मिनट ये बबाग का ये चेन्नई की कंपनी सी हाँ चेन्नई की कंपनी जो बबाग आई है और जो पूरे यूपी में सीवर का काम कर रही है उसमें सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार है।
राजन जी, मैं बारी बारी से सवाल का जवाब देना चाहता हूं। पहली व्यवस्था, पहली बात तो थी कानून व्यवस्था।
ठीक है ठीक है, हाँ जी,
कानून व्यवस्था का सुधार आप पिछले पंद्रह साल बाद देख रहे होंगे उत्तर प्रदेश में लगातार है। इतनी बड़ी इन्वेस्टर मीट हुई, देश भर से नहीं विदेश तक से लोग अपना पैसा उत्तर प्रदेश में लगाने आए क्योंकि भयमुक्त वातावरण है।
देख रहा है उत्तर प्रदेश लगातार फर्जी हत्याएं हो रही एनकाउंटर हो रही है।
भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस है हमारी सरकार की, इसलिए इन्वेस्टर मीट में लोग आए। डिफेंस एक्सपो लगी यहाँ, इतनी बड़ी, चालीस देशों के रक्षा मंत्री आए लखनऊ में, एक भी घटना उस दिन नहीं घटी।
भययुक्त वातावरण है, भययुक्त भययुक्त।
इतना बड़ा डिफेंस कॉरिडोर बनाया रोजगार के सृजन के लिए। इन्वेस्टर मीट और डिफेंस एक्सपो ये बताता है कि रोजगार का सृजन बढ़ने जा रहा है। तो जो बातें ये कह रहे हैं एक दूसरे से कोरिलेट है।
कितना खर्च किया था कितना वापस मिला?
और मुझे लगता है जो ये आपके प्रवक्ता आए हैं चैनलों पर, ये अपने जिले की
रोजगार के मामले में, कानून व्यवस्था के मामले में भाजपा सरकार पूरी तरह से फेल है।
अरे कितना खर्च किया था
सड़क और जिले से बाहर की
यदि
कितना वापस मिला?
कोई जानकारी नहीं
कानून व्यवस्था के मामले में
जो युवा जो
रखते, इसलिए
कोई अच्छी सरकार थी तो बहुजन
युवा रोजगार मांग रहे हैं उनको
इन्होंने इस तरह के सवाल उठाए हैं।
समाज पार्टी सरकार थी,
लाठियां मिल रही हैं।
इनको और पर सरकार के
ये पूरा देश जानता है।
जो महिलाएं,
कार्यक्रमों की रचना, जहां तक आपने आवारा पशुओं की बात उठाई, सरकार पूरी जी जान से लगी हुई है। आपका सर्वे भी बता रहा है कि पचपन परसेंट लोग नहीं संतुष्ट हैं, लेकिन ये मानिए सरकार की पूरी कोशिश है।
यह सरकार सिर्फ आवारा पशु गाय माता गाय
तमाम जगह इस तरह के बनाए गए हैं
ये भाजपा
गोबर में ही उलझी
जहां गायों का
के प्रवक्ता
है।
नहीं रोजगार
जी फर्जी आंकड़ा
संरक्षण हो रहा है,
यह
पर भी
जो आवारा
दे रहे हैं।
सरकार सिर्फ गाय गोबर
पशु टहलने वो जा रहे हैं।
वाजपेयी साहब
में ही
मैं अभी गया
आज
उलझी है।
था
अरे
नौजवानों को रोजगार नहीं मिल
मुझे लगता है
बरसाना, साठ
रहा है, महिलाओं
ये तो बता
हजार गाय
को सम्मान नहीं
दीजिए
एक जगह
मिल रहा
जो
आवारा
है
इकट्ठा हुई है जंगलों
चेन्नई की
सिर्फ हीरो
पशु,
कंपनी
वाजपेयी
में घूम रही थी।
और
बबाग आई
की बात सुनी जाएगी,
किया वहां पर
महिला सुरक्षित नहीं है,
सिर्फ हीरो वाजपेयी की बात सुनी
हमारा किया गया, एकत्रीकरण किया
बदमाश सुरक्षित नहीं है,
जाएगी और लोगों की ऑडियो डाउन की
गया,
दलित।
जाती।
इलाज किया जा रहा है। कोशिश पूरी तौर से सरकार की जारी है और किसी भी तरह से हम कोई कोशिश जनता की सेवा में व्यवधान नहीं आने देंगे।
नहीं, रोजगार पर भी एक चीज, एंटी रोमियो स्क्वाड आपने बनाया, पब्लिक कह रही है वो काम ही नहीं कर रहा है, उसका एक्शन ही उसको नहीं दिखा है, ये भी आपने देखा होगा वाजपेयी साहब। जल्दी से।
देखिए, एंटी रोमियो स्क्वाड जब हमने बनाया था उसने काम अच्छा शुरू किया था। इसी बीच में जनता देखिए जनार्दन है, जब ओपिनियन आने लगी कि साहब इसमें कुछ लोग ऐसे हैं क्योंकि उनकी आज़ादी छिन रही है और एंटी रोमियो स्क्वाड कभी-कभी गलत व्यक्ति भी पकड़ लेता है, पूछताछ होती है, भाई बहन निकलते हैं, तो केवल चिन्हित करके जिनको देख के जो उस तरह की अश्लील हरकतें कर रहे हैं उन पर ही किया जा रहा है।
अच्छा ठीक है,
इस इस उसमें कभी-कभी कुछ लोग कानून की आड़ लेकर उसकी सुविधा देखकर बच भी जाते हैं।
ठीक ठीक ठीक, चलिए ठीक है वाजपेयी साहब, आप सभी को मैंने बोलने का अवसर दिया, समय इतना ही था, आप सभी का बहुत धन्यवाद। नवलकांत भाई, हमारे तीनों विपक्ष के प्रवक्ता और हीरो वाजपेयी इस चर्चा का हिस्सा बनने के लिए। तीन वर्ष पूरे हुए हैं और दो वर्ष का कार्यकाल बाकी है योगी सरकार का, और उसमें महत्वाकांक्षाएं जो हैं योगी जी की और सरकार की, उसको उतारने का उतना ही समय है उनके पास। देखना है कि ये रेस कैसे होने वाली है, हमारी नजर रहेगी और कोई भी महत्वपूर्ण मुद्दा इस चर्चा से नहीं हट पाएगा, इस चर्चा में जरूर आएगा, ये वादा है आप हमारा। और आप सभी का राजनीति से जुड़ने के लिए, राजनीति देखने के लिए बहुत धन्यवाद। नमस्कार।